प्रिवारों परिवारों के घावों पर मरहम लगाया जाए उनके घावों पर नमक मिर्च रगड़ने का काम मुदी सरकार कर रही है कल सुप्रीम कोट में सरकार ने बोला कि करोना मुर्टकों के परिवारों के साथ इस आपदा काल में एक बहुत भद्दा और कुरूर मजाक है और कहीं न कहीं सरकार की उदासीनता और उनके दंब का परिचायक भी है एक और बात और हम इसके साथ आपको आफिडेविट भी देंगे आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा इसको जो हलफ नामा जो शपत पत्र पहले दाखिल हुआ था और जो कल दाखिल हुआ है उसमें भी जबर्दस विरोधा भास है सरकार का पर एक चीज दोनों में कौमने की मदद का आशे शुरू से नहीं था पर इससे पहले की हम आगे बढ़ें कॉंग्रेस अध्यक्ष श्रीमती सोनिया गांधी जी ने हमाने इनेता राहुल गांधी जी ने हमारे और तमाम श्रीष नेत्रित्व ने लगातार उचित मुआवजे की मांग करी है और इस मंच से कॉंग्रेस पार्टी हर मृतक के परिवार के लिए पाँच लाक रुपए मुआवजे की मांग करती है और ये मुश्किल नहीं है ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये बिल्कुल मुश्किल नहीं है हम सरकार में नहीं है फिर भी हम एक छोटा सा आखड़ा आपको बता देते है 4,000,000,000 रुपे सरकार ने पिछले साल कमाए थे मातर फियूल एक्साईज पर इंदन की एक्साईज जूटी पर 4,000,000,000,000 कमाए थे अगर हम 5,000,000,000 रुपे देते हैं 4,000,000 परिवारों को तो वो मातर 22,000,000 करोर रुपे जो कि कुल जमार राश्री का सिर्फ और सिर्फ सारे 5 प्रतिशत है अगर आप 5 लाख रुपए भी देते हैं मिर्तक के परिवारों को तो वो कुल जमाराश्री का जो आपने सिर्फ इंदन से कमाई है लोगों की कमर तोड़ के कमाई है उसका मात्र सारे 5 प्रतिशत है तो यह किया जा सकता और यह किया इसलिए जाना चाहिए क्योंकि करोड़ों लोगों के रोजगार नश्ट हो गए अगस तक में 15 लाक नौकरियां गए जुलाई में 32 लाक गए अप्रेल और माई में 2 करोड़ 27 लाक गए अनुमाने ताकरे नौकरियी नश्ट होने के 14 करोड़ तक हैं लोगों का वेतन कट गया भविश निदी जो EPF होती है वहाँ से 6,000 करोड़ रुपए लोगों ने विड्रॉ की और ऐसे टाइम में जरूरत है क्योंकि बहुत बच्चे यतीम हो गए परिवार के जो में ब्रेड गलत है लेकिन कुछ बाते हम बिंदुवार तरीके से आपके सामने रखना चाता है कि सरकार का क्या रुख रहा क्योंकि सर्व प्रथम ये ग्यात रहे कि सरकार ने सुप्रीम कोट में सबसे पहले आपदा प्रबंधन अधिनियम डिजास्टर मैनेजमेंट आग्ट 2005 के तहत कोविट महमारी तो आपदा है ही नहीं सबसे पहले ये कहा था पहली बात सरकार ने कहनी चाहिए कि कोविट तो आपदा ही नहीं है सुप्रीम कोट में इस कुतर को सुप्रीम कोट ने जाड़ा पूरी तरह से खारिज किया और अपने इस ओर्डर 30 जून 2021 में इस कुतर को ख लगातार हाथ घसीटती रही लगातार आनाकानी करती रही और तमामों अजर्ण्मेंट तमामों स्थगन लेती रही उसके बाद सुप्रीम कोट नहीं आदेश दिया कि हमारे आदेश को बाद देखोके पालन हो और जब कोई विकल्प नहीं देखा और याचिकारताओं ने भी चार लाक की मान करी थी लेकिन जब कोई विकल्प नहीं देखता है सरकार को आनाकानी करने के बावजूद तो कल 22 सितंबर 2021 को राजज आपदा कोश से स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड से 50,000 रुपे देने का फैसला किया गया है यह उस प्रश्ट का पेज नमबर आठ है पेरा नमबर छे और साथ है यहां यह बताना अनिवार है और यह जरूरी है कि आपदा में क्या रूल होता है सरकारे नियम और कानून से चलती है तो नियम और कानून क्या है ये भी यहाँ पर साफ कर देना जरूरी है ग्रह मंत्राले ने भारत सरकार ने ग्रह मंत्राले के माध्यम से 8 अप्रेल 2015 मतलब मोदी जी के कारेकाल में 8 अप्रेल 2015 को SDRF, State Disaster Relief Fund और NDRF की एक संशोधित सूची रिलीज करी थी सहाइता के नए मांधडनरी इसकी थे और उसके आधार पर किसी भी आपदा के दौरान बाकी कोई भी सहाइता के अलावा 4 लाक रुपे मुआवजा देना हमारे कानून में हमारी गाइडलाइन्स में अंकित है तो सरकार लिखे हुए कानून को भी फॉलो नहीं करना चाहती है पहले बोला गया आपदा ही नहीं है सुप्रीम कोट ने फटकार लगाई तो माना गया आपदा है और अब आप लिखे हुए कानून को भी फॉलो नहीं करना चाहते आप इस तरह की आनाकानी कर रहे है बहले सरकार ने जूट बोला उस सदन में कि एक भी व्यक्ति की बिना उक्सिजन के मौत नहीं हुई लेकिन ये सच है कि शायद इस से पहले लोगों ने मौत को अपने सिर के उपर इतनी बुरी तरे से मंडराते हुए कभी नहीं देखा था मुझे आज भी अपरेल और मई के वो महीने याद हैं जब लगातार फोन बचता था जब लोग मदद की गुहार लगा रहे थे ऑक्सिजन नहीं था जो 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 नज़र आता था आँकों के सामने वो दिल देला देता था जब दवाईयां अस्पताल वैक्सीन आक्सिजन हमें चाहिए था रणबाकुर हमें मोदी जी मिले रणचोर आपको एक भी प्रेस वारता याद है मोदी जी की इस करोना काल के दौरान जब आम जन्मानस तो तरस्त था ही आपको याद होगा कि भाजपा के कारेकरता भाजपा के नेता इन भक्तों की मंडली इनके विधायक इनके सांसत तक टैग करकर के मदद की गुहार लगाते थे लेकिन मदद कहीं भी नहीं दिख रही थी क्योंकि सरकार की तो प्राथमिकता ही कुछ और थी सरकार को बंगाल का चुनाओ लड़ना था वहाँ जाकर दीदी ओ दीदी कहना था और उसी उपेक्षा का कारण है कि ये जो तरासदी थी ये मैन मेड हिंदुस्तान में बन कर उगरी आपदा थी दिक्कत थी विश्म में भी थी लेकिन इसका इतना विक्राल रूप यहाँ पर इसलिए हुआ क्योंकि उपेक्षा और प्राथमिकता ही बिलकुल अलग थी ये सर्वविदित है कि संसत की प्रावनी के साथ छेर चाड की गई कि मोधी जी अपनी इलेक्शन राली करते रहें उनकी छवी बरकरार रहें लेकिन साड़े चार लाक सरकारी मौत के आकड़े ये सर्विदित है कि बहुत कम हैं मौत के आकड़े से बहुत जादा हैं और सरकार ने खुद भी वो भले अपनी विफलता को स्वीकारा है अगर ना स्वीकारते तो पूरा का पूरा स्वास्त मंत्राले हमारी आँखों के सामने चेंज ना होता उनकी विफलता थी लेकिन मोधी जी की एक और भी खुबी है कि विफलता खुद की होती है ठीकरा दूसरे के सिर पर फोड़ते है जो स लगता एक ठीक दिन है कि हम पूछें कि पीम केर्स फंड का क्या हो रहा है आकडों के मुताबिक जो हम आपके माध्यम से पढ़ते क्योंकि कभी बताया नहीं किया है 40 से 50 हजार करोड रुपे उस फंड में आये थे आप कहते हैं आपने वेंटिलेटर मंगाए आपने काम न हला है इस पर इतनी उपैसिटि इतना बड़ा यह गुपत गोपनीट कियों है कि अप देश के लोगों को नहीं बताते कि वहां से आप पैसा और ट्रांसफर नहीं करते हैं कि पैसा ट्रांसफर हो हमारी तीन मांगे हैं और मैं उस तीन मांगे को जरूर दोडाऊंगी हम फिर से कहते हैं कि हर मृत्यक के परिवार को पांच लाक रुपे मुआवजा दिया जाए मौत के आकड़ों को छुपाने का जो भद्दा प्रयास किया जा रहा है वो तुरंत बंद किया जाए हर राज में पुना करोना काल से होने वाली मौतों का सर्वे हो और मुआवजे का जो दावा होता है जो क्लेम होता है उसको फिर से अक्सेप्ट किया जाए I will very very briefly repeat some parts in English The double speak and hypocrisy of the Modi government is out for everybody to see Yesterday in the Supreme Court the government said that compensation on account of Corona death is going to be only and only 50,000 rupees How are they calculating that? On what basis it is 50,000 rupees is beyond our mortal imagination We do not comprehend that But the reality is that this government has been dragging its feet on compensation from day one And before I move any further I want to assert the demand of the Congress party The Congress President, our leader Rahul Gandhi ji Have consistently said there needs to be proper adequate compensation for Corona deaths Today from this platform we demand a compensation of 5 lakh for every life lost during Corona Because Corona in India was a man-made crisis Instead of providing for oxygen and cylinders and beds and vaccines and medicines This government was too busy electioneering But what did this government tell the Supreme Court? First of all this government went and told the court that under the National Disaster Management Rules 2005 Corona is not a disaster The Supreme Court told them off And in fact in its order of 30th June 2021 Completely negated what this government had said The government kept taking adjournments, kept dragging its feet Eventually on the 22nd of September 2021 which is yesterday The government has said that through the SDRF A compensation of 50,000 will be released to every family, every life That has been lost due to Corona But one wants to understand What is the written law? The written law on the 8th of April 2015 During the tenure of Mr. Modi very clearly states That every life lost during a disastrous event During a disaster Will be compensated for by 4 lakh rupees Why is the government going back on the written law on the written word? It is absolutely true That at a time when the government should have prioritized Corona management It failed to do so It was too busy electioneering And which is why we saw the worst impact of Corona Just to place some things here The main wage earners have died in families Children have been orphaned People have lost their jobs Their wages have been down They have been forced to withdraw almost 60,000 crore rupees from the EPF And today it is a good day to ask If you give only 5.5% From the excise duty that you have collected on fuel in the last one year Which is nearly 4 lakh crore rupees You will be able to give 5 lakh for every life lost But why is this government not looking to do that? Fails my mortal comprehension It is also a good day to ask Where is the PM Cares Fund? What is happening with that? What is that money being put to use? Why is there such a shroud of secrecy around there? Why is nobody talking about the PM Cares Fund in the government? This is not some private fund of the BJP This is money that people like us have contributed to This is money that has been collected under the seal of the union government In the PM's name Why is this money not being put to use? I would only want to reassert three of our big demands 5 lakh rupee for every life lost during the corona pandemic The shameful attempts to mask deaths have to be stopped immediately There should be a fresh survey of deaths in every state An adequate compensation should be given And fresh claims should be accepted We will first take Suomoto questions and then we can talk about the rest There are some states that have announced But the central government under the Disaster Management Act Rules 2005 Which I quoted here 8th April 2015 Sorry SDRF and NDRF Had released a list And new criteria for compensation It very clearly states 4 lakh But because the nature of the pandemic was such that Young lives were lost People have lost their wages People have lost their jobs We demand a compensation of 5 lakh From the union government Of course that will be distributed through the SDRF That's the norm But the government of India cannot get away with this cruel joke Of 50,000 rupees 50,000 rupees to hospital Aspital do not go in the middle of the hospital 50,000 rupees Do not go in the middle of the hospital And the death of the hospital एक करोना है कहां पे दोरा है सौरी प्रधान मंत्री जरूर दोरा करें प्रधान मंत्री जब जाते हैं तो भाजपा के ही प्रधान मंत्री नहीं है वो देश के प्रधान मंत्री हैं उनको देश का सर उंचा करना चाहिए उनको भारत के हितों की हमारे सामरिक हितों की बाते करन मोधी जी ने लेकिन फॉरिंड पॉलिसी को विदेश नीती को एक कैमरा अपर्चिनिटी बना कर छोड़ दिया है लेकिन विदेश नीती सिर्फ गले लगना नहीं होता है कूट नीती या विदेश नीती भारत के हितों को कैसे सर्वों पर ही रखा जाए उसका लबो लबाब यही है लेकिन चाहे वो अफगानिस्तान हो चाहे वो रशा हो चाहे वो अमेरिका हो हमारे हितों को सर्वों पर ही रखकर आज बात नहीं हो रही है विश्व में भारत की भागीदारी के बगएर कोई फैसला नहीं होता था आज भारत को भागीदार नहीं बनाया जा रहा है तो मोदी जी को हम सफल दोरे की शुबकामनाई देते हैं लेकिन हम साथ ही साथ ये भी पूछेंगे कि आप भारत के सामरे खितों की बाते कैसे कर रहे हैं कि आप भारत की बाते की तोचे हैं What happened with the Pegasus snooping scandal was the greatest threat to national security. A probe into this will ensure that national security is never compromised. Please understand, who were the people snooped upon? It wasn't just political opponents. There were people in constitutional positions. There were people associated with the Chief Justice of India. There were people associated with the Election Commission in an election year. These are very, very serious allegations. The reality is that snooping was done on people who were in elected positions of power, which also compromises the Official Secrets Act. And there was never a bigger compromise with national security than Pegasus. On Pegasus, we will only say there has to be a full-fledged, absolutely full-fledged probe by the Supreme Court of India under its custody. The entire probe has to be, because anything less than that is not going to be satisfactory as far as national security is concerned. And I also want to say here, the issue that you are raising about some committee, I welcome it, but it has to be a part of a larger probe. And I hope it will be. You know, the Supreme Court will be asked for the Supreme Court. The Supreme Court has asked me to ask me, the Supreme Court has asked me to ask me when I am the reporter. आपने सिर्फ राजनितिक प्रतिद्वंदियों की ही नहीं आपने समवेधानिक पद पर बैठे हुए लोगों की जासूसी करी थी उसमें Election Commissioner की जासूसी हुई थी तताकतित तोर पर उसमें सर्वोचो तम ना जाले कि Chief Justice of India से Associated महिला की जासूसी हुई थी उसमें चुने हुए लोगों की जासूसी हुई थी जो तो Official Secrets Act का उलंगन है और ये सारा डेटा एक विदेशी जगे विदेशी कंपनी विदेशी गवर्मेंट के हाथ में था तो इससे बड़ा राष्ट्य सुरक्षा के साथ खिलवार दूसरा कोई नहीं है महिला असमिता के साथ इससे बड़ा खिलवार कोई नहीं है क्योंकि पेगसेज एक मिलिटरी ग्रेट स्पाइवेर है जब आपके फोन में आ जाता है तो वो आपके फोटो आपकी पूरी डिजिटल फुट्पिन पर कबज़ा कर लेता है तो मेरा अपना मानना है कि सुप्रीम कोट के तत्वाबधान में पूरी तरह से इस पर एक जबरदस तरीके से जाच होनी चाहिए और ये टेकनिकल कमिटी उसका एक हिस्सा जरूर हो सकता है ये अच्छी बात है लेकिन एक विस्तरत जानकारी एक विस्तरत जाच होकर देश के सामने सच और तत्थ आने चाहिए इसा है कि वो शायद मेरे पिता जी के उमर के होंगे मैं बता रही हूँ आपको मैं जवाब दे रही हूँ बुजर्गों को गुस्सा आता है और बहुत जादा गुस्सा आता है और वो कई बार गुस्से और क्रोध में बहुत सारी बाते कह देते हैं मुझे लगता है कि उनके गुस्से का उनके उमर का उनके तजुर्बे का हम सम्मान करते हैं और वो जरूर इस पर पुनर विचार करेंगे लेकिन राजनीती में गुसा, इरश्या, दुएश, व्यक्ति विशेश पे टिपड़ी और उनसे बदला लेने की भावना की कोई जगे नहीं है हम आशा करते हैं कि वो अपनी कही हुई बातों पर अपनी ही समझदारी दिखाते हुए जरूर पुनर विचार करेंगे क्योंकि वो कॉंग्रेस पार्टी के एक मजबूत योद्धा रहे उनको कॉंग्रेस पार्टी ने 9 साल 9 महीने मुख्यमंत्री बनाया है आपको याद होगा उनको राजी इंद बटल जी के जगे मुख्यमंत्री बनाया गया था तो मुझे ऐसा लगता है कि उस पर टिपड़ी बहुत जादा ना करके मैं ये सोचती हूँ कि उनका अनुभव पबलिक लाइफ में उनका जीवन इस तरह की बातों को उनके स्टाचर को सूट नहीं करता है और वो इस पर पुनरविचार करेंगे हम उनसे छोटे होने के नाते इसको उनका चड़क गुसा मान कर जरूर भूलने का प्रयास करेंगे लेकिन इस तरह की शब्दावली की द्वेश की इर्शया की और गुस्य की और बदले की भावना की मुझे नहीं लगता राजनीती में अपने के लिए भी या प्रतिद्वन्दी के लिए भी ऐसी कोई जगे है क्या तरीका है ऐसा है राजनीती में लोग फैस्ते लेते हैं कुछ अपने हितों में लेते हैं कुछ अपनी कंस्टिट्वेंसी के हितों में लेते हैं ये इंडिविज्वल फैसला होता है छोडने या जॉइन करने का इस मंच से मैं इस पे कोई टिपडी इसलिए नहीं करना चाती हूँ क्योंकि ये फैसला अंततों गत्वा हर व्यक्ती खुद लेता है हम एक विचारधारा के साथ खड़े हैं एक विचारधारा की लड़ाई लड़ रहे हैं और उसको पुर्जोर तरीके से लड़ रहे हैं जो इस लड़ाई में, इस संग्राम में हमारे साथ खड़ा है, हम भी उसके साथ खड़े रहेंगे, जो अगर छोड़ के जाना चाहता है, उस पर मैं टिपड़ी नहीं करना चाहूंगे। मुझे बहुत व्यथित करता है, हम लगातार उनके प्रती अपनी शद्धानजली अर्पित कर रहे हैं, उनके शद्धालूं के मन में बहुत व्यथा है, वो परिशान है कि ऐसा क्यों हुआ। क्योंकि उत्तर प्रदेश की पुलिस वही पुलिस है, जो लगातार हातरस में ये बार-बार कहती थी कि रेप हुआ ही नहीं है। वो ADG Law and Order, आज भी ADG Law and Order बने हुए हैं, जिन्होंने कहा था रेप हुआ नहीं है और CBI की चार्जशीट में है कि रेप हुआ हुआ है, उनके खिलाफ कोई कारवाही नहीं हुई। तो जिस तरह से ये साबित करने की कोशिश शुरू से की जाने लगी कि ये आत्मत्या है, वो अपने आप में एक सवाल खड़ा करती है। ये हुआ या नहीं हुआ, ये मामला पुलीस पहले से साबित करने पर क्यों तोली हुई है, आप तो पंखे की बात कर रहे हैं, उनके अनुआईयों तो ये भी कहा है कि वो लिखते पढ़ते नहीं थे। और तेरा पन्ने का सिवसाइड लोट लिखना बड़ा विचितर बात है और वो भी ऐसा नोट जिसमें तारीखें बार-बार बदली गई, कभी 13 सितंबर से 20 सितंबर हुआ, बार-बार चेंज हुआ, तो अपने आप में ये बहुत बड़ी गुत्थी है, लेकिन इसको सुल I am glad a CBI probe has been ordered, but the CBI has reduced itself to a mere frontal of the BJP, it goes to election going states, it lands at the doorstep of opponents, it lands at the doorstep of governments which the BJP wants to manipulate and compromise, so the problem with the CBI is it has lost all its credibility, the problem in UP is that the UP police has no idea about what the rules are and Hathras has proven that and which is why we believe there should be a judicial probe into this Thank you, dhanye baad ये करोना की बाद बहुत जरूरी है, प्लीज इसको आप लोग जरूर उठाएए ये कर दो पको आप सक्वेंट